Assalamu alaikum this is Nabi Muhammad you are watching my reviews and this is Samsung QN800A 8K new QLED TV जिसे Mini LED के नाम से भी जाना जाता है so what is new QLED what is counter matrix technology what is 8K resolution क्या फर्क परता है इसके 8K resolution से क्या picture detail के पर impact आ रहा है क्या process इसमें सिस्नमाल हुआ है so in सब चीजों को हम इस वीडियो में discuss करेंगे so this video could be long but very interested especially अगर आपको इन technologies के बारे में नहीं पता तो यहां से आपको सारी information मिल जाएगी इसके लब हम इस में picture quality color contrast इसका sound मैं end में इस वीडियो के end में sound भी इसका सुना के दिखा हूँगा क्योंकि I am loving your sound और अगर आपको purchase करना है तो web link description में WhatsApp का number description में इसका आप हमारा एक official outlet कराची में हैं तीन तलवार यह इस वक्त यहीं रखाव है आप यहां पर आपके खुद भी से experience कर सकते हैं एक हमारा ओफिचल आपकेजिस माल में एक राउड पिंडी स्नावबाद में है और हैदराबाद में so review कर साथ करते हैं let's start सब्सक्राइब हम डिजाइन की बात करते हैं क्यों एट हंडिए इंफिनिटी वन डिजाइन है और जो के बाउनलेस डिजाइन है और आप इसके साइड से भी देखें तो इसके जो बॉर्डर जैं सिल्वर क्लार के उसके पर जो डॉट टेक्स्चर दिया हुए इसका इंप जो वायर का जो वायर सकैटर होते हैं अराम से वन क्रेंट बॉक्स पर लगते तो इसके वजासे और इस तीवी का लुफ मजीब प्रीमियुम a future is अगर इसके टेबल स्थेंगी बात करें तो काफी स्ट्रॉंग डिजि एप्लिजिस को स्ट्रॉंग ली ओल्ड किया हुए औ गर वन कनेट बॉक्स की बात करें, so simple, so look elegant, काफी अच्छा सा look देता है, कि आप इसे अराम से कहीं भी रख सकते हैं, और यह काफी simple उसलीक है, so I really like this वन कनेट बॉक्स, अगर इन बॉक्स की बात करें, तो वन कनेक्ट पोर्ट दीवी है, जिसके तो आप टीवी को पावर सप्लाय देते हैं, और चार HDMI पोर्ट हैं, इसमें, तीन USB पोर्ट हैं, इसमें, as you can see, और इसमें वन एथरनेट पोर्ट अवेलबले, और वन अप्टिकल आउटपट अवेलबले, वन अनालोग और इसमें आवेलबले, अगर हम इसके साथ रिमोट कंट्रोल की बात करें, तो यूनो, इसके साथ जो रिमोट आता है, वो वन रिमोट है, आप किसी भी डायक्शन से TVO कंट्रोल कर सकते हैं, इसके रावा बेस्ट इन्ग है कि यह सोलर टेक्नलोजी बेस है, आपकी जो में सनलाइट ह आप संट आधि आपके जो यह चार्ज बाइव इसमें टाइप सी चार्ज कर सकते हैं अब हम बादों करते है पिच्च वालिट के सब्सक्राइब करेंगे नियुक्यॐिट टीक्नलोजी मिनी लीड़ी वह मैं असां लफजों में समझाओ उन्हें अगर आप नहीं जानते तो आपको टेक्निकली इतनी एक्सपर्टीज नहीं तो मैं इतने असान लफजों में समझाऊंगा कि आपको असान ही से समझ में आ जाएगा यू किन से जो ब्लाक लेवल आएगा आएगा और वह किस तरह आएगा तो बैसिकली जो न्यू क्यूलेट टेक्नलोजी फिलब होता है म इतनी छोटी होती है कि दूसरे नॉर्मल ट्रेडिशनल क्यूलेट टीवी उसमें जो एलेडी लाइट है उसको मैं अगर इससे कंपैर करूं तो इसका जो एलेडी लाइट है जो सोर्स टीवी की इमेज बिनाती हो 40 टाइम स्मॉलर होगी चालिस गुना यह स्मॉलर होगी ए डिफ्रेंट ब्रैंड में अवेल बने लेकिन कौन सा ब्रैंड इसको कितने अच्छे से दिखा रहा है यह भी काफी माइन रखता है जो टीवी में बैकलाइड होती है यह बैकलाइड डिमिंग टेकनोलोजी है यह क्यों एट हंडडेड में एविन मॉर अप्डेड़ेड है को मजीद अच्छे से इस टीवी के अपर आप देख सकते हैं जो आपको डेमो दिख रहे हैं यह कैमरा रिकॉर्ड है लेकिन इसली यू किन एनलाइज के इस सम्थिंग माइंड ब्लोइंग टेकनोलोजी विन आइवुड से यह गेम चेंजर टेकनोलोजी है जो कि टीवी इ आउन या इन्ड या अपर एंड में में रिवी कर रहा हुता हूं लेकिन इसको जो प्रॉसेर है उसको मैं स्टार्ट में रिवी इस वासे करा हूं ने बर एक्स्पियंस इस वे विफोर यून आथके ती वी अब आनाश स्टार्ट हो गये में पाकिस्तान सबसे पहला जो प Official Intelligence Processor बलकि इसका जो processor है वो काफी strong है यह new quantum processor है बलकि यह ऐसा AI processor है जो image by image neural multiple layer के थरू content के input के उपर काम करता है यह basically 16 neural network के उपर काम करता है सो बिसिकली यह कंटेंड के इंपुट की इमेज को 16 लेयर में ब्रेक अप करता है लाइक कांट्राइस ख़ल नौ इस ब्लर मोशन और फिर उनको यह अप श्केल करता है प्र जो इसका प्रोसेशर आपको प्रोसेशर को पहले इसका प्रोसेशर जैसे आप को बताई एफ्चीव 4K के अपू अप्टू एड के अपर यह अप श्केल करता है और जिसना ये input पे काम करता है, input को enhance करके जो इसका output देता है It's really very amazing, जब मैंने first time देखा था, तो I was really very amazed और फिर जब हम इसके पर testing करते गए, so literally इसका जो image है, इसका जो output है, वो काफी बहतेरीन है अब हम बात करते हैं, color technology की, as you know, ये quantum dark technology है और ये 1 billion color shades के उपर काम करता है, color mapping के उपर काम करता है और because of new Q-Dat technology, उसका जो processor जैसे neural network पे 16 layer के उपर काम कर रहा होता है तो जो color आपको देख रहे होते हैं, काफी vibrant, काफी खुबसूरत, काफी dynamic आपको इसके उपर देख रहे होते है You know, हर वीडियो में contrast को मैं काफी emphasize करता हूँ, जिसना color important होता है, उसना TV contrast important होता है अगर आप dark room में content देख रहे हैं, तो आपकी content की detail है, और dark detail को आपका TV कितना अच्छी से दिखा रहे है, detail merge तो नहीं हो रही तो because of new QLED है, इसके contrast है, इसके dimming है काफी, आपको content की detail होती है, और dark content की detail होती है, इसको detail में दिखाता है उसको enhance करके दिखाता है, उसके input पर काम करता है, so overall, इसके contrast है, वो काफी बहतरीन contrast है So obviously, आप content देख रहे हैं, यह camera recorded है, आपको actual, अगर आप उस experience करेंगे, तो definitely you can have idea कि इसका output है, काफी बहतरीन output है, so again, thanks to new QLED technology and quantum matrix processor अब बात करते हैं हम HDR की high dynamic range, you know, streaming content है, या फिर आप जो movies देखते हैं, या फिर आप जो gaming करते हैं, HDR supported होती है, अगर आपका TV का HDR अच्छा है तो जो HDR content है, आप उतना ही उसी level के उपर अच्छा से देख सकते हैं, इसमें जो HDR है, quantum 32X से काफी बहतरीन HDR है, हमने इसके पर HDR के इस really very amazing, even जो छोड़ी सी minor detail है, उसके पर भी ये काम करता है, वो जो output provide करता है, वो enhance, वो काफी बहतरीन output provide करता है, you know, हर content है HDR supported नहीं होता, तो आपका TV, जो non HDR content है, उसके peak brightness को किस level पर दिखाता है, so again, thanks to इस जो processor है, quantum matrix processor, 16 layers के पर काम करता है, तो जो output provide करता है, HDR content का, वो क content की detail है, उसे खूलने देता है, और उसके output काफी बहतरीन लेवल के अपर ये दिखाता है, अब मैं black uniformity test की बात करता हूँ, यूनो, एक आपका TV, एक solid black करो कितने अच्छे से दिखा सकता है, ये black uniformity में आता है, so because of his dimming technology, new equivalent, इसकी जो black uniformity is really very amazing, एक solid black करो काफी अच्छे से दिखाता है, like अगर आप dark room में ऐसा content देखने हैं, जिसके पर white image ली है, और आपको ऐसा थोनी है, कहीं से white के glow हो रहा है, for example, अगर text लिखा हो आ रहा है, white आपको glow हो रहा है, तो आपको ऐसा कहीं भी feel नहीं होगा, हमने dark room में different content इसके पर play किया है, we tested that, and it has really very amazing black uniformity test, black uniformity test क एक video, हमने tutorial के video भी डाली भी है, अगर आपको अपने TV का black uniformity test करना है, so you can have idea from that, अब हम बात करते हैं, गरे uniformity test की, आपका TV solid single color को कितने अच्छे से दिखा सकता है, basically, if you like, अगर आप gaming करते हैं, sports एक जहां पर single color का जादा इस्तेमाल होगाता है, for example, football ground तो कहीं ऐसा तो नह जा रहेंगा, जादा आ रहें, so that means it has dirty screen effect, लेकिन इसकी जो gray uniformity test is quite very good, हमने इसके पर different content play की, हमने single gray uniformity test इसके पर किया है, it has really very amazing gray uniformity test, अब हम बात करते हैं, reflection की, जो मैंने last few videos से add कि कि काफी important है, for example, अगर आपका TV ऐसी जगा रखावा है, कामरे में जहां भाहर से रोशनी तो पीर नहीं होरी, so this TV की reflection handling है, वो काफी बहतरी है, क्योंकिस में एक तो anti reflection layer इस्तेमाल हुई है, जो reflection को, especially like reflection को handle करने के लिए, और reflection को काफी अच्छे से रोकता है, आप content को बिना किसी destruction के enjoy करते हैं, अब हम बात करते हैं, ultra wide viewing angle की, so this is the TV, if you have this TV, so definitely your friends are going to come to experience this TV, अगर आ circle है, आप जाला gathering में देखते हैं, तो ultra wide viewing angle is very important, for example, कोई site से, like TV के site से, खड़ो के TV देख रहा है, कोई center से, so अगर आपके TV का ultra wide viewing angle अच्छा है, तो जो image आप center से देख रहे हैं, उसका output का image का output है, वो ही, अगर आप site से देखे हैं, आपको मिर रहा है, तो वो ultra wide viewing angle में होता है, इसका ultra, इसमें ultra wide viewing angle है, so definitely आप इसको किसी भी angle से देखेंगे, you enjoy the content on it, अब हम इस TV की gaming performance को discuss करते हैं, हमने इसके ओपर different consoles लगा के देखें, इसके ओपर हमने 120 FPS के ओपर gaming किये, QN800A, यह HDMI 2.1 supported है, like 120 FPS के ओपर आप 4K resolution के ओपर gaming कर सकते हैं, इसके दाबाँ जो इसका input लाएगे, वो 5.8 MS 4K resolution के ओपर है, जो के काफी बहतीर input lag है, इसमें motion acceleration turbo plus available है, जो के game content के जो motion होते हैं, इसको काफी smooth दिखाता है, इसके judder को कम करता है, इसका response time, इसका input lag काफी maintain करता है, तो यह gaming का experience होता है, उसको काफी optimal level के ओपर दिखाता है, like, जो gaming के लिहास से अगर के resolution पे 60 Hz के ओपर हमने gaming किये, 60 frames per second के ओपर, so, जो output है, अगर हम HDR को processor से combine करें, तो काफी बहतीरीन, optimal, आपको gaming का experience मिलता है, काफी कम input lag इसके ओपर मिलते है, और because of this processor, जो इसकी 16 layer neural technology है, जो quantum matrix technology है, और जो इसका new QLED है, basically, जो अब scale है, जो 120 fps के जो game है, वो mostly 1080p के ओपर चल जो gaming कर रहे हैं, जो overall experience जो आपको मिलता है, काफी optimal, काफी बहतीरीन मिलता है, और plus इसके ओपर game bar का feature है, जिससे आप अपने जो game की, जो setting है, उसको directly change कर सकते हैं, आप monitor कर सकते हैं, जो expect ratio है, for example, अगर आप PC के ओपर gaming करें, PC connect किया हुए, तो game bar जो feature नया introduce करा है, Samsung ने, इ change कर सकते हैं, और इसके लावा यह आपको integrate करता है, इसका VRR, variable refresh rate, on, off, कितने FPS के ओपर gaming कर रहा है, HDR, on, off, so overall game bar is really very cool feature, so अगर में motion की बात करूं, so as you can see, because of its processor, because of its nuclear technology, जो आप movies इसके ओपर देखते हैं, जो आप action series, action TV series देखते हैं, जो moving object होती है, उसे काफी clearly दिखाता है कि आप जो movie से content है, उसे आप काफी अच्छे से enjoy करते हैं, अगर मैं smart features की बात करूं, तो Samsung TV इसके smart features पे काफी like focus दे रहा है, for example, इसमें Google do available है, जिसके तुर्ण वीडियो कॉल कर सकते हैं, you need to connect the camera, इसके पीसी on TV, for example, you are working from home, आपको TV के परकाम करना, you are tired working on laptop, आप simply laptop connect करें, TV के साथ, Bluetooth mouse connect करें TV के साथ, and you work on the TV, आपका जितना भी laptop का data है, वो सब TV के आप आजाएगा, इसका मैं tutorial भी बनाया है, और इनका जो update आया है, feature का, उसके भी मैं very soon tutorial बना हुआ, so that you can like able to use this feature, इसके लावसे multi view available है, एक वक में आप different screen view कर सकते हैं, आपने mobile mirror किया हुआ है, सा so all these effort we are doing just to help you, so if you haven't subscribe the channel, so please do subscribe the channel, so this is not it guys, अब मैं सके sound technology की बात करता हूँ, इसका जो sound है, literally जब हमने for the first time इसके पर sound play किया था, हमने इसके पर content play किये थे, we were amazed, इसमें 4.2.2 channel इसने माल हुआ, इसमें object tracking sound इसमें available है, OTS plus, तो इसका जो surround sound है, वो काफी आपको enhancement है, like अगर कोई object, one side to another side move हो रही है, तो आपको sound भी इस image के movement के साथ ही feel होता है, so if sound का मैं demo इस video खतम होने के बाद end make लगा देता हूँ, so that you can have idea, इसका sound किस का है, I'm sure you definitely gonna like this sound. So, so if I'm QN 800A को conclude करूं, इसका जो processor है, 16 neural layers के ओपर काम कर रहा है, जो FHD 4K content को upscale कर रहा है, just tail के ओपर या आपको 8K content provide कर रहा है, it's really very amazing, और इसके लावा जो contrast है, इसकी जो dimming है, जो color है, because of new QW technology, और इसका जो HDR 32X है, so definitely you enjoy the content on it, you can enjoy like, इसके पर जो आप content enjoy करेंगे, वो काफी बहतीन level के आप पर आप enjoy करेंगे, बहले आप gaming कर रहे हो, बहले movies देख रहे हो, बहले streaming कर रहे हो, so overall जो आपका experience होगा, वो optimal होगा, so I would say this is the game changer TV, और इसके जो HDMI 2.1 supported है, जो gaming के लिया से TV है, motion acceleration, turbo, so gaming के लिया से भी this is the amazing TV, so हर ल meet the sound bar, अगर आपका sound play करेंगे, जो surround मिल ला है, वो जो इसका object tracking sound है, इसमें जो space fit है, जो sound है, जो आपकी जगा के लिहास है, जो आपकी जगा को analyze करते है, उसके लिहास से ये TV आपको sound provide करता है, so this is really very amazing, this is really very, you know, futuristic TV, I would say if you are buying it, definitely you gonna love it, so अगर आपके वीडियो अच्छी ल we are trying our best कि हम आपको हर level के उपर help out कर सकें, so आपका कोई भी question है, कोई क्यूरी है, do comment हम आपको reply करेंगे, and see you soon in next video, take care, bye bye